हिमाचल प्रदेश में पिछले तीन दिनों से लगातार नए मामले आ रहे हैं, जिसने सरकार की चिंता ज़रूर बढ़ाई हुई है। लेकिन उससे ज़्यादा जो है वो जनता परेशान है कि हिमाचल प्रदेश सरकार क्यों लोगों को सही से उनकी जांच नहीं कर रही है, क्यों उन्हें बॉर्डर पर क्वारंटाइन नहीं किया जा रहा है, क्यों उन्हें होम क्वारंटाइन किया जा रहा है। जब यही सवाल मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि लोगों को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, सरकार जो है पूरी स्थिति पर नज़र बनाए हुए है। हालांकि नए मामले आ रहे हैं, लेकिन सरकार पूरी तरह से सक्षम है कि इनका इलाज किया जा सके और कहीं ना कहीं ये संक्रमण बाकी लोगों में ना फैले। इस बीच बहुत सारी ऐसी घटनाएं भी हुई हैं जहां लोग होम क्वारंटाइन में होते हुए कहीं केक काटते हुए नज़र आ रहे हैं या कहीं बाज़ारों में घूमते हुए नज़र आ रहे हैं। सरकार इसका भी कड़ा संज्ञान ले रही है। हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि कानून का पालन हम अपने लिए कर रहे हैं, हम अपने जीवन की रक्षा के लिए कर रहे हैं, क्योंकि कोरोना महामारी, अगर आप सरकार के नियमों का पालन नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं ये कोरोना महामारी जो है, कोरोना बीमारी आपको ग्रसित कर सकती है। याद दिलाना चाहूँगी कि सरकाघाट का वो युवक जो कोरोना से ग्रसित था, आईजीएमसी आ गया था, परसों उसका दाह संस्कार बिना उसके परिजनों के करना पड़ा। ये एक ऐसी स्थिति थी जो सच में ही संवेदनाएं जागृत कर देती हैं। यानी अगर आप कोरोना से कहीं ना कहीं संक्रमित हो जाते हैं तो कोई परिजन आपके पास नहीं होगा, क्योंकि सभी लोग जो आपके घर के लोग हैं या जो आपके परिजन हैं उनको क्वारंटाइन कर दिया जाएगा। वहीं मैं उस अधिकारी, महिला अधिकारी की तारीफ भी करना चाहूँगी, नीरज चांदला की, जिन्होंने जाकर उसका दाह संस्कार किया। हालांकि जो है इस पे बहुत सारी राजनीति हो रही है, किस समय किस तरह से दाह संस्कार किया जाना चाहिए, धार्मिक भावनाओं की बात भी की जा रही है, लेकिन जो स्पिरिट थी इसके पीछे, उस एसडीएम, उस महिला अधिकारी की स्पिरिट देखिए, वो शाम को जाकर उस व्यक्ति का जिसका दाह संस्कार करने के लिए कोई तैयार नहीं होता है, वो जाकर वहाँ उसका दाह संस्कार करती है। ये सारी बातें आपके लिए एक बहुत बड़ा सबक है। पहली बात कि हमें नियमों का पालन इसलिए करना है क्योंकि हमें कोरोना से बचना है, हमें अपने आसपास नज़र रखनी है। शहर में जो है हम पढ़े लिखे अपने आप को कहते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा मामले कि लोग होम क्वारंटाइन का पालन नहीं कर रहे हैं वो शहरों में आ रहे हैं। गांव की अगर हम बात करें तो कांगड़ा का एक बहुत अच्छा उदाहरण है, जहां पर बद्दी में काम करने वाले जो एक महिला और पुरुष जाकर अपने गांव में, अपने घर से बाहर एक तंबू लगाकर होम क्वारंटाइन का पालन कर रहे हैं, ताकि उनके घर में जो बुजुर्ग हैं, जो लोग हैं, जो परिवार हैं, वो सुरक्षित रहे। हमको इस बात से सीख ज़रूर सीखनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात है कि समाज को अपने आसपास नज़र रखनी पड़ेगी। कानून जो है वो हमारी अपनी ज़िंदगी के लिए है, इसका पालन करना पड़ेगा। और जब तक आवश्यकता ना हो, घर से नहीं निकलना पड़ेगा। कैमरामैन राकेश कुमार के साथ नंदिनी मित्तल, DD News, Shimla.